हेलो स्टूडेंट, मैं doctor Nasreen Bano, associate professor, department of botany, government Meera girls college, Udaipur. आज के इस वीडियो में हम Tobacco Mosaic Virus यानी तंबाकू के मोज़ेक विषाणु के बारे में पढ़ेंगे। अब तक लगभग 300 से भी ज़्यादा ऐसे वायरसेस हैं जिनका के पता लगाया जा चुका है, जो कि पौधों में रोग उत्पन्न करते हैं। इनमें से Tobacco Mosaic Virus जो है, इसका अध्ययन बहुत ही डिटेल किया गया है। इसका आविष्कार इवेनोस्की ने 1892 में किया था, जिन्हें कि फादर ऑफ वायरोलॉजी के नाम से भी जाना जाता है। और इसको आइसोलेशन करना और इसका क्रिस्टलाइजेशन करना वो स्टैनले ने 1936 में किया था। तो सबसे पहले हम हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखेंगे टीएमवी के बारे में। जो एजेंट रिस्पॉन्सिबल है Tobacco Mosaic Virus के डिजीज़ के लिए, वो फिल्टरेबल होता है, यह इवेनोस्की ने पता लगाया था। तो उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट में सबसे पहले जो इन्फेक्टेड प्लांट थे तंबाकू के, तो उन पर से एक फिल्ट्रेट प्राप्त किया और उससे बैक्टीरिया को उन्होंने पोर्सलिन फिल्टर से छानकर बैक्टीरिया को अलग कर दिया था। उसके बाद में जो लिक्विड प्राप्त हुआ, जो फ्लूइड प्राप्त हुआ था, तो वो बैक्टीरिया फ्री था। लेकिन उस फ्लूइड को जब जो हेल्दी प्लांट थे टोबैको के, तो उस पर जब उन्होंने उसको छिड़का तो उन्होंने देखा कि हेल्दी प्लांट की जो लीव्स हैं उन पर भी यह रोग उत्पन्न हो गया था। तो ये माना गया था उस टाइम कि फिल्टर, जो फिल्टर प्रोड्यूस होता है वही डिजीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और बेंजरिक ने इसका नाम फिर कॉन्टेजियम वाइवम फ्लूइड यानी जीवित संक्रामक द्रव्य के नाम से इसको जाना था। तब तक वायरस का पता नहीं लगा था, तो यही माना जाता था कि यह एक वीनम है, ये जो लिक्विड प्राप्त हुआ है ये एक वीनम है। वीनम कहते हैं लैटिन में जहर को, कि यह एक ऐसा जहर है जो हेल्दी प्लांट को, पर भी डिजीज़ प्रोड्यूस करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। उसके बाद में स्टैनले ने 1935 के अंदर इसको जो फिल्टरेबल एजेंट था उसको प्यूरिफाई किया था और उन्होंने इसे सक्सेसफुली क्रिस्टलाइज कर लिया था, जो कि Tobacco Mosaic Virus था। और केमिकल एनालिसिस पे इन्होंने इसमें न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन को अलग किया था और ये बताया था कि ये सिंपलेस्ट ऑर्गेनिज्म है, ऑर्गेनिज्म लाइक पार्टिकल है, क्योंकि तब तक भी इसके बारे में ज़्यादा खोज नहीं की जा सकी थी। उसके बाद में इसका जो आरएनए कंटेन करता है, यह इसमें न्यूक्लिक एसिड जो होता है वो आरएनए होता है। ये बर्डन एंड पियरे ने 1937 में बताया था और फ्रैंकलिन और उनके जो को वर्कर्स थे उन्होंने 1957 में अल्ट्रा स्ट्रक्चर जो था टीएमवी का वह बताया था।
तो अगर हम इसका स्ट्रक्चर देखें Tobacco Mosaic Virus का, तो ये, ये वायरस लंबे पतले बेलनाकार संरचनाएं होती हैं। बेडन और पेरी ने जो 1935 में बताया था, उनके अनुसार यह 300 एंगस्ट्रॉम इंटू 175 70 एंगस्ट्रॉम के होते हैं। इनका मॉलिक्यूलर वेट जो होता है वो 40 लाख होता है। इलेक्ट्रॉन जो माइक्रोस्कोप है और एक्सरे, एक्सरेज के द्वारा इन वायरस का जब स्टडी किया तो ये देखा कि इनकी जो स्ट्रक्चर होता है बहुत ही कॉम्प्लेक्स होता है और ये दो घटक प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड के बने होते हैं। इनका जो प्रोटीन होता है, जो इनका प्रोटीन का एनवेलप है या जो इनका आवरण होता है, उन पर 2130 सब यूनिट्स की मिलकर ये बना होता है, जिसे कि कैप्सोमियर्स कहते हैं। और इन सभी जो कैप्सोमियर्स होती हैं इनकी संरचना समान होती है और प्रत्येक का जो मॉलिक्यूलर वेट होता है वह 18,000 होता है। हर कैप्सोमियर के अंदर एक सौ अट्ठावन, वन फिफ्टी एट अमीनो एसिड की एक सीरीज़ होती है, जिसमें कि अमीनो एसिड जो होते हैं ये एक निश्चित क्रम में लगे होते हैं। हर वायरस के अंदर कैप्सोमियर की 130 हेलिक्स, हेलिक्स पाई जाती हैं, यानी कुंडलिनियाँ पाई जाती हैं, और एक हेलिक्स के अंदर 16.5 कैप्सोमियर रहते हैं। प्रोटीन जो ये होता है इसके अंदर वह कुंडलित क्रम में या हेलिकल क्रम में व्यवस्थित होकर एक खोखली या बेलनाकार ट्यूब बना लेता है और इस प्रोटीन आवरण के अंदर फैट्स, कार्बोहाइड्रेट्स या कोई और दूसरे पदार्थ या सब्सटेंसेस नहीं पाए जाते हैं। प्रोटीन नलिका के अंदर केंद्र में लगभग 6500 न्यूक्लियोटाइड से बनी एक आरएनए का स्ट्रक्चर होता है जो कि सिंगल स्ट्रैंडेड होता है और इसका जो अणुभार होता है वो 2.4 लाख होता है। केमिकली ये जो वायरस होते हैं इनमें प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड जो होता है वह 94.4 रेशो 5.6 के अनुपात में रहता है। टीएमवी के न्यूक्लिक एसिड में जो जेनेटिक कोड होती है वह आरएनए की बनी होती है। यहाँ आरएनए का रेप्लिकेशन भी होता है और सभी जो 2130 प्रोटीन जो सब यूनिट होती हैं उनमें अमीनो एसिड जो होते हैं वो समान क्रम में लगे होते हैं। अतः इन सभी उप इकाइयों के निर्माण के लिए केवल एक ही कोडेड जीन आवश्यक होता है। विषाणु के प्रोटीन आवरण में आरएनए को पृथक करना संभव होता है। जो पृथक आरएनए होता है वह परपोषी को संक्रमित करने में सक्षम होता है।
तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो रेप्लिकेशन ऑफ टीएमवी है, तो यहाँ टीएमवी में उपस्थित आरएनए के दो मुख्य कार्य होते हैं, एक तो सेल्फ रेप्लिकेशन और दूसरा synthesis of virus specific protein. स्वस्थ पौधों को संक्रमित करते समय जो इस वायरस का पूरा जो प्रोटीन होता है वह परपोषी कोशिका में प्रवेश कर जाता है। परपोषी कोशिका में अंदर एंटर करने के तुरंत बाद में इनका प्रोटीन आवरण जो होता है वो नष्ट हो जाता है, जबकि आरएनए तुरंत ही जो प्रोटीन मैसेज मैसेंजर जो आरएनए होता है उसका संश्लेषण आरंभ कर देता है। प्रोटीन उप इकाइयाँ कैप्सोमियर का निर्माण धीरे-धीरे करने लग जाती हैं और प्रोटीन आवरण और सभी कैप्सोमियर के निर्माण के पश्चात ही जो प्रोटीन का आवरण होता है वह इन सभी कैप्सोमियर के निर्माण के बाद में ही होता है। तो ये इस तरह से इसमें डीएनए रेप्लिकेशन है, जहाँ पे कि टीएमवी जीनोम जो होता है वो चार जीन रखता है, MTH gene, RNP gene, MP gene और सीपी जीन। तो इस तरह से यहाँ पर जो एमटीएच जीन होता है वह कोड करता है जो एंजाइम होता है मिथाइल ट्रांसफरेज और आरएनए हेलिकेस को। आरएनपी जीन कोड करता है आरएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज को और आरएनए रेप्लिकेस को। एमपी जीन कोड करता है जो मूवमेंट प्रोटीन है उसे, और सीपी जीन कोड करता है जो कोट प्रोटीन होता है उसको। अब हम देखेंगे सोर्सेज ऑफ टीएमवी इन्फेक्शन, यानी संक्रमण के क्या स्रोत होते हैं। टीएमवी के संक्रमण का जो खास स्रोत होता है वो मिट्टी में उपस्थित संक्रमित जो पौधे हैं उनके मलबा यानी डेब्रीज और बीज होते हैं। कभी-कभी जो ये इन्फेक्टेड जो तंबाकू होता है उससे जो उत्पाद श्रमिकों के हाथों को भी कॉन्टामिनेट कर देते हैं और ये इसके वायरस के ट्रांसमिशन में सहायक होते हैं। जॉनसन ने 1937 में ही देखा था कि 67% सिगार और 62% हुक्के के तंबाकू जो होते हैं और 11% सिगरेट विषाणु युक्त होते हैं, यानी वो इन्फेक्टेड होते हैं पहले से ही। इन विषाणु का संचरण जो होता है वो सेप के द्वारा होता है, रस के द्वारा होता है। अतः जो एग्रीकल्चर में जो काम में लेने वाले जो टूल्स होते हैं या मनुष्य और जंतु भी इस रोग के संचरण के अंदर या इन्फेक्शन के अंदर सहायक होते हैं। इसके अतिरिक्त कुछ माइजर्स पर्सिका या माइजर्स स्यूडो, स्यूडोसोलेनाई, माइक्रोसाइफोन सोलेनोफाई आदि कुछ की इंसेक्ट भी होते हैं जो कि इस वायरस के वेक्टर होते हैं।
अब इसमें सिम्टम्स, Tobacco Mosaic Virus के द्वारा परपोषी में उत्पन्न लक्षण, जो सिम्टम्स होते हैं टीएमवी के होस्ट पर Tobacco Mosaic Virus है जिस जो कि किस पर इफेक्ट कर रहा है, इन्फेक्शन कर रहा है, मेनली ये तंबाकू के ऊपर या उसके साथ की जो कुछ सोलेनेसी कुल की अलग पौधे होते हैं उन पर भी, जैसे टमाटर वगैरह पर भी इन्फेक्शन कर देता है। तंबाकू के पौधे में जो टीएमवी का इन्फेक्शन होता है तो उसके ख़ास जो सिम्टम्स होते हैं तो वो सबसे पहले इनकी एपिक्स पर यानी शीर्ष पर जो यंग लीव्स होती हैं उनमें डाउनवर्ड कर्लिंग, नीचे की तरफ उनमें कर्लिंग हो जाती है या उनमें डिस्टोर्शन के रूप में सबसे पहले दिखाई देते हैं। जो इन्फेक्टेड प्लांट होते हैं उनकी जो ग्रोथ होती है वह स्टंटेड हो जाती है, स्तंभित हो जाती है। पत्ती के ऊपरी सतह पर गहरे हरे रंग के बड़े और असामान्य धब्बे दिखाई देने लग जाते हैं, जो कि बाद में अनियमित फफोले के रूप में यानी इर्रेगुलर ब्लिस्टर्ड एरियाज के रूप में डेवलप हो जाते हैं। शेष भाग में पत्ती के ऊपर जो क्लोरोटिक हो जाती है यानी क्लोरोसिस, क्लोरोफिल की कमी हो जाती है, जो थोड़ी वो पीले रंग की हो जाएगी। इसके फलस्वरूप पत्ती में मोज़ेक लक्षण जो होते हैं वो दिखाई देने लग जाते हैं। तो इस प्रकार से ये तंबाकू मोज़ेक वायरस जो है इसकी संरचना होती है। Thank you.